साथियों, एक बार फिर हमारे चैनल में आप सबका स्वागत है। और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने पिछले साल आपको मैंने दिखाया था कि मैंने आड़ू की जो है nursery इस साल तैयार कर ली है, जो मैं इस साल उसमें से लगाऊंगा भी कुछ। कुछ तो बहुत छोटे हैं और अगले साल होंगे, लेकिन बहुत सारे मेरे लगाने के लिए इस साल के लिए भी मेरे पास पेड़ उपलब्ध हैं। और इस साल मैंने कुछ और हट के और काम करने की सोची, तो आपको मैं दिखाऊं कि इस साल मैंने, पिछले साल तक मेरे पास केवल आड़ू की nursery थी, इस साल मैंने जो है आड़ू के साथ और बहुत कुछ और करने की सोची है। ये मैं आपको दिखाऊं, ये जो है चुआरू, मतलब खुमानी का जो है छोटा एक रूप होता है चुआरू, तो उसके मैंने बीज निकाल के रखे हैं। देखिए आप, बिल्कुल सूख सूख के एकदम तैयार है। ये चुआरू का बीज मैंने निकाल रखा है, जिससे इस इसमें जो है आड़ू भी लगा सकते हैं, लेकिन आड़ू जो है इसमें बहुत धीरे चलता है, क्योंकि इसकी जो लाइफ है वो बहुत, इसका जो पेड़ होगा उसकी लाइफ बहुत होगी, तो इसलिए आड़ू इसमें धीरे भी चलता है और छोटा भी दाना होता है। तो आड़ू को हम आड़ू में ही लगाएंगे तो बाकी बढ़िया रहेगा। और जो हमने ये चुआरू की जो बीज निकाल रखा है, तो इसमें हम पुलम, खुमानी, जो कि अब पहले तो बहुत दो तीन वैरायटियाँ थी, लेकिन अब बहुत सारी वैरायटियाँ आ गई हैं, तो वो हम इसमें तैयार करेंगे, पुलम और खुमानी। और आपको मैं दिखाऊं, देखिए मैंने इस साल जो है सेब का बीज भी निकाल रखा है जी, बिल्कुल सेब का बीज निकाल के मैंने रखा है। तो मैं इस साल सेब की भी nursery बोऊंगा। और मैंने जो है ये देखिए आज ही ये बीज निकाला, ये बीज मैंने आज ही निकाला सेब के दानों से। मैंने जो ये है बीज जो है राइमर, मतलब खट्टी वैसे कहा जाता है बीज तो आप किसी भी सेब का निकाल सकते हैं, लेकिन अधिकांश ऐसा माना जाता है कि जो खट्टी वैरायटी के सेब हैं अगर उसका बीज हम निकालेंगे तो उसमें जो जमता भी अच्छा है और उसका जो जो लाइफ है वो भी अच्छी रहती है, ये ऐसा कहते हैं। तो इस साल मैंने ये भी करने की कोशिश की है। आपको मैंने दिखाया सेब का बीज ये है जो पहले से मैंने सुखा के बिल्कुल एकदम तैयार है, और मैंने आज थोड़े मेरे पास सेब थे तो वो उनमें से निकाला जो ख़राब हो रहे थे, तो उनमें से निकाला। और मैं इनको जो है ये जो डिब्बे हैं माचिस के, तो इसको जो है इसमें बंद करके रख दूंगा और इसको जो है हम दिसंबर या जनवरी में बोएंगे। और ये तो मैंने आपको दिखाया चुआरू और सेब का बीज दिखाया। और मैं दिखाऊंगा आपको, मैंने फिर आड़ू भी थोड़ा मेरे घर में पेड़ थे तो इस कट्टे में मैंने आड़ू का बीज भी बना रखा है, आप देखिए।
तो आड़ू का बीज भी बना रखा है, पाँच सात सौ पेड़ जो भी होंगे अपने घर के लिए, दो चार सौ पेड़ जो भी जमेंगे। तो मैं जो है इन पेड़ों को अपने हाथ से बनाऊँगा और इन पेड़ों की गारंटी भी होगी। तो आ, हम लोग ये ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जब हम मार्केट में या जब हम ख़रीदार के पास जाते हैं तो एक पेड़ की कीमत इस साल मैंने सुना है कि साठ रुपये पेड़ है आड़ू के पेड़ की या पलम खुबानी की जो जो रजिस्टर्ड nursery वाले हैं। और उसके बाद भी कोई गारंटी नहीं होती है कि पेड़ वही मिलेगा। तो आ, आ, जो मैंने जैसे सेब अब बनाया है तो मैं इसमें जो नई वैरायटी के सेब जो अभी रूट स्टॉक वाला सेब आया है उसकी जो है कटिंग लगा के इसमें नया पेड़ इसमें तैयार करूँगा। तो आ, मुझे अपने विश्वास होगा कि मैंने यही पेड़ लगा रखा है। तो ये मैंने इस साल ने कुछ नया करने का प्रयास किया है। तो आज के लिए इतना ही। और जब मैं इनको बोऊँगा तो फिर मैं आपको तब भी वीडियो दिखाऊँगा जब मैं इनको जो है खेत में डालूँगा, nursery बनाऊँगा, उसकी बोऊँगा तो तब भी मैं आपको वीडियो दिखाऊँगा। तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लग रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।